हाय फ्रेंड, स्वागत है हमारे channel SK Sonu tech world में। दोस्तों, आप सभी के लिए एक बहुत ही बड़ी खबर, चार साल में होगा स्नातक और सीधे कर पाएंगे पीएचडी। दोस्तों, इस वीडियो में आपको पूरी डिटेल के साथ बताने वाला हूं। तो बताने से पहले यदि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी को दबाएं ताकि और भी आपको नई नई जानकारी मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड, शुरू करते हैं। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी कि यूजीसी देश के सभी विश्वविद्यालय में संचालित स्नातक पाठ्यक्रमों की अवधि तीन से बढ़ाकर चार साल किए जाने पर विचार कर रहा है। दोस्तों, चार साल के अवधि के पाठ्यक्रम के बाद विद्यार्थी सीधे पीएचडी कर सकेंगे। इसके लिए स्नातकोत्तर होना अनिवार्य नहीं होगा। इसकी पुष्टि यूजीसी के अध्यक्ष प्रोफेसर डीपी सिंह ने की है। विश्वविद्यालय में वर्तमान में स्नातक पाठ्यक्रम तीन साल का और स्नातकोत्तर पाठ्यक्रम दो साल का होता है। इसके बाद ही किसी विद्यार्थी को पीएचडी में प्रवेश मिल सकता है। ऐसे में यूजीसी देश की शिक्षा नीति में बड़े स्तर पर फेरबदल करने जा रही है। इसके लिए यूजीसी ने एक विशेष समिति गठित की है। इसी कमेटी ने शिक्षा नीति में बदलाव के लिए यूजीसी को अपनी रिपोर्ट सौंप दी है। इसमें कई सिफारिशें की गई है। स्नातक पाठ्यक्रम के चौथे साल में शोध को केंद्र में रखा जा सकता है। वहीं इस दौरान विश्वविद्यालयों को तीन वर्षीय परंपरागत स्नातक पाठ्यक्रम चलाने की भी छूट मिलेगी। इसके अलावा अगर कोई विद्यार्थी चार साल का स्नातक पाठ्यक्रम करने के बाद पीएचडी के बजाय स्नातकोत्तर करना चाहता है तो उसे ऐसे करने की छूट मिलेगी। वर्तमान में तकनीकी शिक्षा के बैचलर ऑफ आर्ट यानी कि बीटेक या बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग यानी कि बीई चार साल का पाठ्यक्रम है। उनके बाद विद्यार्थी सीधे पीएचडी में प्रवेश ले सकते हैं। तो दोस्तों, आप सभी के लिए एक बहुत ही अच्छी खबर है, क्योंकि अगर आप चार साल का स्नातक करते हैं तो आप डायरेक्ट पीएचडी में एडमिशन ले सकते हैं। तो दोस्तों, ये जानकारी कैसी लगी जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि मैं अच्छी अच्छी वीडियो लाता रहता हूं। फिर मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।